नमस्ते मित्रों, मैं विनीत गोस्वामी आज उपस्थित हूँ jain darshan पे चर्चा को लेकर। आज हम क्या पढ़ेंगे? अनेकांतवाद, जैन धर्म के संदेश, स्यादवाद और इसी क्रम में अन्य सिद्धांतों को देखेंगे। जब बदलाव होता है तो उस परिवर्तन को आत्मसात करने के प्रयास में नई विचारधाराएँ, दर्शन इत्यादि पैदा होती हैं। jain darshan भी ऐसी ही परिस्थिति की उपज है। भा, सभी भारतीय दर्शन की तरह jain darshan भी सबको मोक्ष दिलाना चाहता है। मोक्ष क्या है? मोक्ष का मतलब है कि ज्ञान की सर्वोत्तम स्थिति, अर्थात इस विश्व में जितने भी ज्ञान हो सकते हैं सबको जान लेना ही मोक्ष है। और यह ज्ञान बुद्धि के माध्यम से नहीं होगा, बल्कि साक्षात साक्षात्कार के द्वारा होगा। हम सीधे चीज चीज़ों को साक्षात्कार के माध्यम से जो ज्ञान प्राप्त होगा वह मोक्ष होगा। अब खुद आप सोचिए कि ऐसा ऐसी स्थिति जब व्यक्ति सब कुछ जानता है तो वो दुखी होगा क्या? उसे सब कुछ पता है कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे करना है, कोई चीज़ हो रही है तो क्यों हो रही है और अंतिम परिणाम क्या होगा, उसे सब कुछ लगभग लगभग पता है। तो ऐसी स्थिति में वह किसी भी चीज़ के लिए दुखी नहीं होता है और कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाता है। फलतः वह जन्म मरण के चक्र से भी मुक्त हो जाता है। हमारी जो धारणा है कि मोक्ष का मतलब है कि स्वर्ग में चले जाना या फिर जन्म मरण के मुक्ति से, जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाना, यह गलत धारणा है। बल्कि मोक्ष का अर्थ होता है कि किसी मतलब जो वास्तविक रियलिटी है, जो सत्ता है, जो वास्तविक सत्ता है, उसका सही सही पूर्णता के साथ ज्ञान प्राप्त हो जाना। और जब इस तरह सा ज्ञान प्राप्त हो जाएगा तो उसका परिणाम वो होगा, वो ये इस मोक्ष का परिणाम है जन्म मरण की मुक्ति से, जन्म मरण के चक्र से मुक्ति और दुखों का अंत। तो यह मोक्ष है। भगवान महावीर जो कि जैन धर्म के प्रवर्तक थे, वो भी मोक्ष दिलाना चाहते हैं और इसके लिए उन्होंने बताया है कि मोक्ष की प्राप्ति कैसे हो पाएगी। तो उनका कहना है कि व्यक्ति जो है वह बंधन के कारण मोक्ष से दूर रहता है। तो यह बंधन है क्या? बंधन का मतलब क्या है? देखिए, जैसे रस्सी से हम किसी चीज़ को बांधते हैं, वैसे ही कर्म हमें, मतलब जीव को, कर्म जीव को बंधन में डाल देता है। कैसे डाल देता है? क्योंकि देखिए, कर्म का जो है वह फल मिलेगा, ये तो निश्चित है, सबको पता है कि कर्म का फल मिलेगा। इसीलिए हम सिविल की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि हम अच्छे से तैयारी करेंगे तो हमारा हो जाएगा। अगर हमें ऐसा लग, अगर ऐसा हमें लगता है कि कर्म का फल नहीं मिलेगा तो हम तैयारी क्यों करते हैं? या कोई कुछ करता ही क्यों जब उसे पता ही नहीं है कि कर्म का फल मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये, ये एकदम बेसिक लॉ है कि कर्म का फल तो मिलेगा। तो अगर हम कोई भी कर्म करते हैं, जो कि हम कुछ भी करते हैं, तो फिर फल मिलेगा उसका, और फिर हम अपने हिसाब से हम अपने जीवन को नहीं चलाएँगे, बल्कि कर्मों के हिसाब से जीवन चलेगा।
क्योंकि जब हम मान लीजिए किसी को, हम मान लीजिए कि जैसे कि किसी को हम मार दिए, तो मारने के बाद फिर कर्म जो है लौट के हमारे पास आएगा, फिर वो जो लौट आए, लौट के आएगा उस उस कर्म की प्रतिक्रिया में हम फिर कुछ करेंगे, फिर उसके कारण वो जो नया कर्म पैदा होगा वो अपनी दिशा में लेके जाएगा। तो इस तरीके से कर्म क्या है? कर्म बेसिकली हमें बांध रहा है। तो हमें मोक्ष प्राप्ति के लिए भगवान महावीर कहते हैं कि मोक्ष प्राप्ति के लिए इस बंधन से मुक्ति चाहिए। तो ये जो बंधन है, इस बंधन से मुक्ति के क्या उपाय हैं? भगवान jain darshan के हिसाब से भगवान महावीर क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि मोक्ष प्राप्ति के तीन मार्ग हैं, जिनको त्रिरत्न कहते हैं। वो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र। सम्यक दर्शन क्या है? जैन शास्त्रों में प्रतिपादित सिद्धांतों एवं तत्वों के प्रति श्रद्धा की भावना ही सम्यक दर्शन है। सम्यक ज्ञान क्या है? jain darshan के सिद्धांतों एवं तत्वों का यथार्थ ज्ञान ही सम्यक ज्ञान है। और फिर सम्यक चरित्र क्या है? यथार्थ ज्ञान के अनुसार आचरण करना, अर्थात सदकर्मों का संपादन एवं दुष्कर्मों का बहिष्कार सम्यक चरित्र कहलाता है। अब फिर प्रश्न ये उठता है कि सम्यक ज्ञान में भगवान कहते हैं कि jain darshan के सिद्धांतों एवं तत्वों का यथार्थ ज्ञान ही सम्यक ज्ञान है। तो ये जैन धन, jain darshan के कौन से सिद्धांत हैं जिसको हमें जानना चाहिए, जिससे हमें मोक्ष की प्राप्ति हो पाएगी? तो वो सिद्धांत हैं जो हम आगे पढ़ेंगे, वो है अनेकांतवाद और स्यादवाद। इन सिद्धांतों के माध्यम से jain darshan ये बताना चाहता है कि उसके हिसाब से ये दुनिया क्या है, कैसे है, और इस पर, और इस दुनिया के पूरे के पूरे बैकग्राउंड में कैसे हमें मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है। तो अब चलिए हम देखते हैं कि आ, क्या है अनेकांतवाद और स्यादवाद। अनेकांतवाद जो है यह सत्ता संबंधी सिद्धांत है। सत्ता संबंधी मतलब सिद्धांत मतलब कि सत्ता कैसी है इसका सिद्धांत है। सत्ता मतलब जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक जिससे पूरा यूनिवर्स बना है उसकी बात हो रही है। तो कह और उसी जो चूँकि हर एक वस्तु उसी से बनी है तो हर एक वस्तु में कुछ ना कहीं ना कहीं सत्ता का अंश है। तो हम एक बार सत्ता को जान जान जाएँगे तो हम सारी वस्तुओं को जान जाएँगे, उनकी प्रवृत्तियों को जान जाएँगे और फिर हम मोक्ष मोक्ष मिलने की तरफ हम अग्रसर हो जाएँगे। तो jain darshan कहता है कि अनंत धर्मकम वस्तु अनंत धर्मात्मकेव तत्वम, अर्थात कि और यही जो है यह jain darshan का अनेकांतवाद का सिद्धांत है। अर्थात कि वस्तुओं के अनेक धर्म होते हैं और अनेक वस्तुएँ होती हैं।
अर्थ से भी देखिए, अनेकांतवाद यानी कि अनेक अंतों वाला सिद्धांत, अर्थात कि ऐसा सिद्धांत जो यह बताता है कि वस्तुओं के अनेक अंत होते हैं, अर्थात अनेक धर्म होते हैं। वस्तु वस्तु का कोई एक धर्म नहीं होता। हम जैसे कि हम कहें कि पानी जो है वह स्वाधीन होता है, यह पानी का एक रंग हो, एक उसका धर्म हुआ, बल्कि पानी के ऐसे अनंत धर्म होंगे। ये भी नहीं कि चार पाँच छः सात आठ ऐसे भी नहीं, बल्कि अनंत धर्म होंगे जो अलग अलग परिस्थितियों में अलग अलग परिप्रेक्ष्य में उभर के आएँगे और जिसको हम देख के समझेंगे कि बस यही उसका केवल मात्र गुण है। तो यही है jain darshan का अनेकांतवाद का सिद्धांत। इसमें वह आप देख ही रहे हैं, जैसे कि वह बताने का प्रयास कर रहे हैं भगवान महावीर कि वस्तु वस्तु जो है, वस्तु पे हम हम जो है एक उसका एक धर्म आरोपित कर देते हैं, वह सही नहीं है। और सारे झगड़ा फसाद तो इसी कारण से होता है। हम वस्तु के एक अर्थ को बस ले लेते हैं। जैसे कि इस्लाम में आ, बताया जाएगा कि जो सच, जो केवल एक ही ईश्वर है और उसका नाम अल्लाह है और वही सच है। वैसे ही क्रिश्चियनिटी में कि केवल बस जीसस ही है जो हमें मुक्ति दिला सकता है, उनका ऐसा मानना है। तो हमारे जो जो ऋषि मुनि थे इस सच्चाई को जानते थे और इसलिए उन्होंने कहा कि सच सच के पहुँचने के अनेक मार्ग होते हैं, कोई एक मार्ग नहीं होता। जैसे कि इस्लाम और ईसाइयत ने, ईसाइयत और क्रिश्चियनिटी ने जैसा प्रोपेगेट किया, और इसी कारण से झगड़े भी होते हैं। हिंदुइज्म को इन लोगों के साथ रहने में कोई दिक्कत नहीं है, आराम से दोनों साथ में रह सकते हैं, क्योंकि हिंदुइज्म की, हिंदुइज्म और भारतीय दर्शनों, अन्य भारतीय जो धर्म है, दर्शन है, उनको इनके साथ रहने में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उनके बेसिक टेनेंट्स में ये चीज़ शामिल है कि वस्तुओं के अनंत धर्म और अनंत उसके वो होते हैं। लेकिन उनके लिए ऐसा नहीं है। तो इसीलिए वो लोग तरह तरह के तरीके अपनाते हैं, जैसे कि कन्वर्जन हो गया, इन सब तरीक़ों से वो अपने इस जो है उद्देश्य सिद्धि का प्रयास करते हैं। खैर, तो ये जो अनेकांतवाद का सिद्धांत है, हम देख रहे हैं कि वस्तु के अनेक धर्म और उसके और अनंत वस्तुएँ होती हैं, जो कि हम किसी खास परि, परिप्रेक्ष्य में, खास परिस्थिति में केवल एक ही चीज़ को समझते हैं। अब आइए हम देखते हैं कि इस अनेका, अनेकांतवाद को मानने से एक नई सिद्धांत उत्पन्न होती है और जिसका नाम है स्यादवाद। यह स्यादवाद उसी अनेकांतवाद को व्यक्त करने का एक तरीका है। जैसे अनेकांतवाद में jain darshan ने क्या कहा कि वस्तुओं के अनंत धर्म और उसके और अनंत वस्तुएँ होती हैं जो कि अलग-अलग परिप्रेक्ष्य परि, परिस्थिति में अलग-अलग तरीके से प्रकट होती हैं, लेकिन वास्तव में उसके अनंत धर्म होते हैं।
हम गिन भी नहीं पाएँगे उनको, एक सामान्य व्यक्ति नहीं गिन पाएगा। उन, इस दर्शन के हिसाब से केवल जो केवली व्यक्ति है जिसको मोक्ष प्राप्त हो गया है वही वस्तुओं के अनंत धर्म को समझ पाएगा। इसीलिए जैन धर्, jain darshan में जो केवली होते हैं, जो मोक्ष प्राप्त होते हैं, उनको ईश्वर से भी ऊंचा स्थान दिया गया है, क्योंकि वो वास्तव में गुरु होते हैं और अपने शिष्यों को बताते हैं कि कैसे इस भवसागर को पार करना है, क्योंकि उनको पता है कि अनंत धर्मक, जो अनंत धर्मात्मक वस्तुएं हैं उन, उनको कैसे समझना है, वो समझ चुके हैं इस बात को। और, और ईश्वर की अपेक्षा वो हमें ज़्यादा तरी ज़्यादा अच्छे से गाइड कर सकते हैं, क्योंकि वो हमारे साथ हैं, हमारे बीच के, हम उनसे बात कर सकते हैं। तो इसलिए इस आ, इस तरह का ढांचा jain darshan में हमें मिलता है। तो जो यह अनेकांतवाद है, इसको अभिव्यक्त करने के लिए एक अलग भाषा की भी जरूरत पड़ेगी। क्यों? क्योंकि देखिए, हम सामान्य भाषा में हम कैसे बातें करते हैं, हम किसी आ, किसी वस्तु को जो है उसके एक धर्म से अभिव्यक्त कर देते हैं और हमें लगता है कि बस यही सच है। जैसे मैं मैं कह दूं कि ईश्वर दयालु है, ठीक है, तो ईश्वर दयालु है, ऐसा लगता है कि जैसे कि ईश्वर केवल दयालु है और कुछ नहीं है, मतलब उसमें और गुण नहीं है, बस केवल दयालु है, ठीक है। या फिर मैं यह कह दूं कि ईश्वर दयालु, सर्वशक्तिमान, सर्वज्ञानी, सर्वज्ञ है, तो यह वाक्य मैं बोलूँगा तो इससे क्या प्रतीत होता है कि बस ईश्वर में यही चार गुण हैं, बाकी गुण नहीं है, यही लग रहा है। तो यहाँ पे तो jain darshan के हिसाब से ये चीज़ गलत है, क्योंकि ईश्वर, ईश्वर में जो है अनंत गुण है, हम कितना बताएंगे, केवल चार ही गुण नहीं है बल्कि अनंत गुण है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि जो भाषा है वह भाषा jain darshan के हिसाब से वह ठीक नहीं है, क्योंकि वह आ, मतलब केवल एक गुण को आरोपित करके इस तरीके से हम भाषा में बात करते हैं, केवल एक गुण को आरोपित करके हम उसकी अनंत गुणों की संभावनाओं को अपनी भाषा के माध्यम से नकार देते हैं। तो इसलिए उनको एक अलग भाषा की भी आवश्यकता पड़ेगी, और इसीलिए अनेकांतवाद में यह भाषा संबंधी जो सिद्धांत है उसे हम स्यादवाद कहते हैं। स्यादवाद जो है, स्यादवाद एक ऐसा सिद्धांत है जो यह कहता है कि अनेकार्थक वस्तुओं को इसी तरीके से सही सही प्रकट किया जा सकता है। जैसे कि मैं कहूँ कि जैसे जैसे मैं आपको अंतर दिखाता हूँ कि एक तो सब स्यादवाद वाला सिद्धांत, स्यादवाद वाले भाषा सिद्धांत के माध्यम से हम किसी वाक्य को कैसे अभिव्यक्त करेंगे, और एक सामान्य वाक्य जो हम डे टू डे भाषा में प्रयोग करते हैं उसको हम कैसे अभिव्यक्त करेंगे। जैसे मैं कहूँ कि ईश्वर दयालु है या ईश्वर दयालु सर्वशक्तिमान सर्वज्ञ सर्वनिष्ठ है, ये कहूँ तो ये सामान्य वाक्य हो गया। ये jain darshan के हिसाब से गलत है, लेकिन jain darshan के हिसाब से मैं ये कहूँगा कि नए नए पहले लगाऊँगा मैं, नए ईश्वर सर्वशक्तिमान सर्वज्ञ दयालु सर्व सर्वनिष्ठ है। तो ये नए लगा देने से उस वाक्य में संभावना बन गई कि वह ये चार गुण ही नहीं बल्कि इसके चार गुण के अलावा भी बहुत सारे गुण हैं जिसको हम नहीं लिख रहे हैं यहाँ पे। तो इसलिए इस तरह के भाषा सिद्धांत को हम स्यादवाद कहते हैं, जो कि jain darshan के जो अनेकांतवाद के कारण ऐसी उनकी भाषा अभिव्यक्त होती है, प्रकट होती है, निकलती है। तो अब स्पष्ट रूप से आप देख पा रहे होंगे, स्पष्ट अनुभव भी आप कर पा रहे होंगे कि जो जैन jain darshan का सिद्धांत है, जैसे कि संस्कृत में ही सवाल पूछा है, क्वेश्चन पूछा है इसमें कि jain darshan का क्या संदेश है, तो आप संदेश में क्या बताएँगे? यही बताएँगे कि jain darshan हमें बताता है कि झगड़ा क्यों होता है, व्यक्तियों में झगड़ा क्यों होता है या विभिन्न विचारधाराओं में झगड़ा क्यों होता है। इसलिए होता है क्योंकि विभिन्न विचारधारा के समर्थक जो होते हैं अपनी विचारधारा को ही सत्य मान लेते हैं और दूसरे को एकदम नकार देते हैं। जबकि jain darshan क्या कहता है? jain darshan ये कहता है कि सत्य के जो है अनेक अ, अनेक अर्थ हैं और वह अनेकार्थक है, अनेकांतक है, उसके अनंत अर्थ हैं। तो जो तुम दोनों झगड़ रहे हो जिस विचारधारा के लिए, वो दोनों विचारधारा उसी सत्य के अंग हैं। तो जब ये चीज़ हो जाएगी तो सारा झगड़ा वगड़ा ही बंद हो जाएगा, हम दूसरों के स्वीकारने लगेंगे, दूसरों के सत्य को। तो इसलिए स्यादवाद और सप्तभंगी नय जो सब स्यादवाद को ही सप्तभंगी नय कहते हैं, उसका सिद्धांत जो है वह एक ऐसे समाज की रचना करता है जो कि काफ़ी सद्भावपूर्ण और टॉलरेशन वाला होता है। तो इसलिए यह सिद्धांत की, इस सिद्धांत की काफ़ी प्रशंसा होती है। विवेकानंद ने भी जो है किसी सम्मेलन में कहा था कि शायद शिकागो का सम्मेलन था, उसमें कहा था, उन, उनका ये सिद्धांत ही था कि हिंदुइज्म जो है, हिंदुइज्म या फिर जितने भी दर्शन हैं भारतीय दर्शन, वो इसी बात को, इसी बात की शिक्षा देते हैं कि सत्य जो है एक ही है और उसके पहुँचने के मार्ग अलग-अलग है। जैसे क्रिश्चियनिटी, इस्लाम, हिंदुइज्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म, ये सब उसके उसी सत्य तक पहुँचने के अलग-अलग मार्ग होते हैं और इसको हमें समझने की आवश्यकता है। तो ये हमारा पूरा हुआ jain darshan, और jain darshan में हमें इतना ही पढ़ना है जो कि हमारे काम का है। बाकी तो चीज़ें तो बहुत सारी हैं, लेकिन हमें इतना ही पढ़ेंगे। ठीक है, आभार, धन्यवाद।